इस वीडियो में हम आपको punjab national bank में पूर्णावधि यानी मैच्योरिटी के पहले ऑनलाइन बने हुए fixed deposit account को बंद करना बता रहे हैं। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक ज़रूर करें, अन्य लोगों के साथ शेयर करें। हमारी नई वीडियोस की जानकारी आपको मिलती रहे इसके लिए हमारे चैनल को Subscribe करके उसके पास जो बेल आइकन है उस पर क्लिक करें। यदि आपने कोई ऑनलाइन एफ डी बनाई हुई है और आप उसे मैच्योरिटी के पहले ही बंद करना चाहते हैं तो उसे बंद करने के लिए pnb की वेबसाइट में लॉगिन करें। मैनेज अकाउंट्स टैब में जाकर premature F D closure option पर क्लिक करें। नीचे लिखे हुए पॉइंट्स को एक बार पढ़ लें। यहाँ लिखा है कि जो fixed deposit account आपने ऑनलाइन खोले हैं केवल वो ही यहाँ से क्लोज किए जा सकते हैं। यदि आपके कस्टमर I D के अंतर्गत एक से ज्यादा खाते हैं तो एफ डी क्लोज होने पर उसका अमाउंट आप जिस भी खाते में ट्रांसफर करना चाहते हैं वो खाता चुन सकते हैं। F D account to be closed के सामने दिखाई दे रहे ड्रॉप डाउन मेन्यू में आपकी जितनी भी एफडीज होंगी वो दिखाई देंगी। आपको जो एफ डी क्लोज करनी हो उसे सिलेक्ट करें। इस ड्रॉप डाउन मेन्यू से वो खाता चुनें जिसमें आप इस एफ डी के क्लोज होने पर जो अमाउंट मिलेगा वो डिपॉजिट करवाना चाहते हो। अब कंटिन्यू पर क्लिक करें। ये एफ डी क्लोज होने की पूरी डिटेल्स यहाँ पर आ गई हैं। इन्हें वेरीफाई कर लें। अब यस पर क्लिक करें। यहाँ पर अपना ट्रांजैक्शन पासवर्ड डालें। अब सबमिट पर क्लिक करें। ये देखिए यहाँ पर मैसेज आ गया है कि आपका F D account successfully close हो गया है और जो अकाउंट आपने सिलेक्ट किया था एफ डी का अमाउंट उसमें जमा हो गया है। इस वीडियो में आपने जाना punjab national bank में पूर्णावधि के पहले ऑनलाइन बने हुए fixed deposit account को कैसे बंद करें।
अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक ज़रूर करें, अन्य लोगों के साथ शेयर करें। हमारी नई वीडियोस की जानकारी आपको मिलती रहे इसके लिए हमारे चैनल को Subscribe करके उसके पास जो बेल आइकन है उस पर क्लिक करें।